नमस्ते, मेरा नाम सौरभ है, आप Lallantop देख रहे हैं। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि हिंदुस्तान में मुसलमानों की हालत कितनी खराब है, देखो कितने सैकड़ों मुसलमान उनको परेशान किया गया। आइए इस वीडियो की सत्यता जांचते हैं। इस तरह के स्क्रीनशॉट हैं। दुखद घटना, असामाजिक तत्वों ने पश्चिम बंगाल के 300 मुस्लिम घरों को जलाकर राख कर दिया। घटना सुबह सात बजे मंगलवार को पश्चिम बंगाल के तेलिनीपारा जिले में हुई। ये उसकी तस्वीर एक। पूरा मैसेज क्या है, कोई अमजद अंसारी है, उन्होंने Facebook पेज पे वीडियो पोस्ट किया है। दुखद घटना, 300 मुस्लिम घर जला दिए सात बजे मंगलवार को पश्चिम बंगाल के तेलिनीपारा जिले में। हिंदू मुस्लिम नफरत की वजह से जलता हुआ भारत कब तक ऐसा होता रहेगा? Islamophobia in India, Islamophobia, stop targeting Muslim. ये देखिए, ये वो वीडियो है, ये वीडियो इस तरह का है और उसके साथ ये मैसेज है। सात हजार से ज्यादा बार तो ये यहीं शेयर हुआ। कई सोशल मीडिया यूजर्स ने इस वीडियो को इसी दावे के साथ पोस्ट किया कि देखो साहब मुसलमानों के साथ कैसा हो रहा है। हमने पड़ताल की, पड़ताल में ये दावा झूठा निकला। हमने viral video के एक फ्रेम को रिवर्स इमेज से सर्च किया तो हमें रोहिंग्या नेशनल न्यूज नाम के Facebook पेज पे 12 मई 2020 को अपलोड हुए वीडियो का एक वीडियो मिला। पूरा वीडियो 11 मिनट 44 सेकंड का है। वीडियो के साथ लगा कैप्शन अंग्रेजी में है, उसका हिंदी क्या है ये बता देते हैं आपको। आज सुबह Kutupalong रिफ्यूजी कैंप में आग लग गई और Kutupalong रिफ्यूजी कैंप में 312 शेल्टर पूरी तरह बर्बाद हो गए। तीन सौ बासठ शेल्टर होम और छोटी दुकानों को नुकसान हुआ यूएनएचआरसी के मुताबिक। और यूरोपियन रोहिंग्या काउंसिल को मिली जानकारी के अनुसार कम से कम 10 लोगों को इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। ईआरसी मौके पर सबसे पहले पहुंचने वाले रोहिंग्या वॉलंटियर्स का शुक्रिया अदा करता है। ईआरसी इस आग से प्रभावित लोगों तक मदद पहुंचाने की कोशिश कर रहा है वगैरह वगैरह, और बांग्लादेश से विस्थापितों तक मदद पहुंचाने की अपील करता है। ये वो वीडियो है जो हिंदुस्तान में पश्चिम बंगाल के मुसलमानों को बताया जा रहा है, वो बांग्लादेश का वीडियो है। और बांग्लादेश में जो म्यांमार से आए हैं शरणार्थी रोहिंग्या मुस्लिम, उनका वीडियो है। इस, ये देखिए, ये वो वीडियो है, इसमें 10 मिनट तैंतीसवें सेकंड का जो मार्क है, 10 मिनट 33 सेकंड का जो मार्क है, ये लीजिए, यही वो वीडियो है जो आपको दिखाया गया। एग्जैक्टली ये वही वीडियो है जो हमने आपको ऊपर दिखाया, 10 मिनट तीसवें सेकंड पे वो हिस्सा। हमने ईआरसी का ट्विटर अकाउंट भी चेक किया। देखिए, ईयू रोहिंग्या काउंसिल, तो 12 मई को ईआरसी ने यूएनएचसीआर को बांग्लादेश के ट्वीट को को ट्वीट कर रिफ्यूजी कैंप में मदद पहुंचाने वाली संस्थाओं को शुक्रिया कहा था। ये देखिए, बांग्लादेश में आग लगी, रोहिंग्या मुस्लिमों के कैंप में आग लगी और उसके लिए शुक्रिया या मदद पहुंचाने की अपील की गई।
और सर्च किया तो पता चला कि कुटुपलोंग रिफ्यूजी कैंप बांग्लादेश के कॉक्स बाजार इलाके में है। इसमें रहने वाले अधिकतर लोग म्यांमार से भागे हुए रोहिंग्या मुस्लिम हैं। 12 मई को आग लगी तो तमाम अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं ने इसे कवर किया। तेलिनीपारा में एक व्यक्ति को कोरोना कहकर संबोधित किए जाने के बाद दो समुदायों में हिंसा भड़की थी। 14 मई की रिपोर्ट के मुताबिक हिंसा के लिए एक सौ उनतीस लोगों को गिरफ्तार किया गया। साथ ही 17 मई की शाम तक इंटरनेट बंद किया गया। इलाके में धारा 144 लगाई गई। Mamta Banerjee पर इल्जाम लगाए गए कि वो एक संप्रदाय विशेष के हितों की रखवाली कर रही हैं वगैरह वगैरह, इस तरह के इल्जाम लगाए गए। वहां पे सांप्रदायिक हिंसा हुई है तेलिनीपारा में, जिसमें दोनों ही पक्षों के लोग प्रभावित हुए हैं और पुलिस की एक तरफा कार्रवाई पर सवालिया निशान भी उठ रहे हैं। लेकिन ये जो वीडियो वायरल हो रहा है इसका हिंदुस्तान के मुसलमानों से कोई लेना देना नहीं है। अब हिंदुस्तान के लोगों को सोचना है, चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, ये जो आपके अंदर के डर को बढ़ाने के लिए सिलेक्टिव वीडियो दिखाए जाते हैं, झूठ फैलाया जाता है, इससे किसकी राजनीतिक रोटियां सिक रही हैं, कौन से ये मजहबी नेता हैं दोनों ही तरफ के जिनको फायदा हो रहा हो रहा है। आपको सतर्क रहने की जरूरत है। इस तरह के झूठे प्रचार में मत आइए। जो लोग रात दिन मुसलमानों के अत्याचार की कहानियां सुना रहे हैं, उनकी कहानियां सुनने से पहले भी तथ्य और सत्य जांच लीजिए। और यही बात जो दूसरे पाले के लोग हैं यानी हिंदू लोग हैं उनसे भी कहा जाता है। कोई आपको कह रहा है हिंदू खतरे में, कोई कह रहा है मुसलमान खतरे में है। इस देश का संविधान, इस देश का इंसान, इस देश की आत्मा, इस देश की अर्थव्यवस्था, ये सब लोग खतरे में हैं। सत्य को खतरे में मत डालिए, झूठी खबरों के प्रति सजग रहिए। अगर आपके पास भी कोई खबर, कोई वीडियो पहुंचती है जिसकी सत्यता संदिग्ध लगती है तो भेजिए हमें पड़ताल के लिए। हमारा पता है Padtaal mail at Gmail dot com. शुक्रिया।